तो guys, कल मैं आदीपुरुष देखने गया था और मुझे पता ही नहीं चला whether this is आदीपुरुष की ड्राकुला अंटोल की KGF, की प्लानेट ओफ अपस या टपोरी एवेंजर्स You see guys, I don't wanna get into this I'm not a person who likes to get into such kind of controversies बट ये मुवी देखने के बाद मजबूरन मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा आदीपुरुष हमारे भगवान च्री राम की गाता है इसे लिखा ही गया था ताकि लोग इसे युगो युगांतर तक याद रखे और इससे सीखी हुई सीख को लेके अपनी जिन्दगी में परिवर्तन लाए दुनिया के सबसे शक्तिशाली व्यक्ती से युद कर जाता है जिसमें अंत में बुराई पर अच्छाई की जीत होती है काफी सारे लोग बड़े ही एक्सपेक्टेशन्स के साथ ये मुवी देखने गए थी पर निराशीनी बलके बहुत ज्यादा क्रोधित भी हो उठे है इसके डिरेक्टर ओम रावत के उपर इसके राइटर मनोज मुंतासिर के उपर और सारे कास्ट एंड क्रू के उपर भी इसके डाइलोक्स तो इत्ते ज्यादा वाहियात जिसका कोई तुक ही नहीं बनता आपने ये मुवी तो देखा ही होगा क्योंकि मैंने भी देखा ही है तो देखो यार मेकर्स ने तो भर-भर के पैसे चाप लिए उन्होंने सोचा कि लोग बेवकूफ है और श्री राम एक इन्वेस्मेंट स्कीम जिससे लोगों को बेवकूफ बनाया जा सकता है और भर-भर के पैसा चाप सकते है So this is the result of negative publicity तो इसमें इन्सान पहले अपने आपको बेईज़त करता है और बहुत सारा fame कमा लेता है और fame कमाने के बाद अच्छे कारियों में लग जाता है क्योंकि लोगों की short term memories होती है इसलिए वो ऐसे type के controversies भूल जाते हैं तो ऐसे लोग इसका फाइदा उठाते हैं वो पहले controversies में आते हैं वो famous होते हैं और पैसा कमाते हैं और उसके बाद अच्छाई का नकाब लगा लेते हैं पहले ये नेता लोग करते थे अब ये cinema वाले भी कर रहे हैं यूनो हम सब लोगों को लगता है कि ये एक practical effect है पर ये शायद इससे भी गहरा marketing strategy है to promote आधी पुरुष तो guys अब ये practical effect है क्या so practical effect एक ऐसा effect है जहांपे brands अपनी गलतियों को दिखाते हैं उसको negatively प्रपोर्ट करने के बाद अपनी गलतियों को मानते हैं ताकि उसे promotion मिल पाए इसके उपर कोई और दिन बाते करेंगे कि ये practical effect काम कैसे करता है और लोग इसे marketing strategy में कैसे use करते हैं पर for now, let's get back to the video so getting back to the video so according to psychology बस उस एक परसेंट गलतियों के उपर ही अटका होता है for example, जब इनसान relationship में हो और जगडा होने के बाद वो अपनी सारी अच्छी यादे छोड़कर बस उस एक बुरी याद को लेकर नुक्स निकालते रहता है और ये हर सिनारियों में सेम है आपके social life में, आपके नीजी जिन्दगी में आपके काम में and so on and so forth तो फिर अगर सब कुछ गलत हो and if it's a big blunder mistake तो इनसान आखिर नुक्स निकाले तो निकाले क्या तो गाईज अब तो मुझे लगता है कि घोर कल्यूग आही गया क्योंकि ये सारी चीजें हमारे पुरानों में हमारे गरंतों में पहले से ही लिखा गया है ऐसी चीजें जैसे कि technology में बहुत बढ़त होगी और बहुत सारे लोग spirituality में आएंगे और घोर कल्यूग में, साधू के भेश में भगवान का मजाक उड़ाय जाएगा देखो दोस्तों, मुझे और बहुत कुछ कहना है पर शायद ये वीडियो छोटा पड़ जाएगा मेरे इस वीडियो बनाने से पहले मैंने कहीं बार सोचा कि क्या मैं ये वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं ताकि मेरे कहे जाने वाले शब्दों से किसी को ठेस ना पहुचे अगर ये वीडियो से आपको अगर कुछ भी सीख मिलियो तो प्लीज सोचे और ऐसे लोगों को फॉलो या प्रमोट ना करे क्योंकि जनता ही जनारदन है प्लीज सब्सक्राइब और कॉमेंट कीजे नमस्ते जी दिस इस विश धन्यवाद और मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ